Welcome to Learn4Exam. My name is Nagesh and in this video we'll talk about the comprehensive overview of IIM Shillong. Before starting the video, अगर आप हमारे चैनल पे नए हो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए एंड बेल आइकॉन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलिए ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप सबको मिलता रहे। अगर आप फॉर्म फिल करते समय आपको कोई भी असिस्टेंस चाहिए एंड अगर आप कोई कॉलेज का फॉर्म भरना चाहते हैं तो वो कॉलेज आपके लिए सही है या नहीं है, उसके बाद आपको आपकी कैटेगरी के अकॉर्डिंग एंड आपके वर्क एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग कौन सा कॉलेज मिल जाएगा और उसके बाद क्या क्या उसके क्राइटेरियाज होंगे, इसके बारे में डिटेल डिस्कशन करना है तो इस नंबर पे व्हाट्सअप कर सकते हो और हमारी टीम जो है वो आपको टेन टू सिक्स पी एम के अंदर जो है आपको रिप्लाई करेगी एंड संडे को वाइज हम रिप्लाई नहीं कर सकते। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। हम इसमें क्या क्या कवर करेंगे इस वीडियो में। सबसे पहले why IIM Shillong, programs and fees structure, admission criteria, सबसे इंपॉर्टेंट है वो है अबाउट Placements. हम Placements को बहुत बारीकी से डिस्कशन करेंगे, क्या क्या उसके अंदर प्लेसेस कहाँ, Placements कहाँ कहाँ हुआ है, कौन से कौन से बच्चे कौन से प्रोफाइल पे वहाँ पे Placements उनको हुआ है। सबसे पहले चीज़ तो गाइज इसका जो Fees है वो है twenty two point seven lakh rupees and ये आपको पीजीपी प्रोग्राम ऑफर करता है। क्लियर है। अब यहाँ पे ना कुछ आपको मैं फैक्ट्स बताता हूँ अबाउट IIM Shillong. ये पहले तो एक न्यू IIM की तरह कंसिडर किया जाता था क्योंकि इसका एस्टेब्लिशमेंट ईयर है टू थाउजेंड सेवन, बट इसका जो पिछले तीन से चार साल के बीच में जो Placements रहा है वो बहुत बढ़िया Placements जा रहा है। ट्वेंटी लाख के प्लस इसका Placements है एंड इसके लिए जो है अब इस कॉलेज को ब्लैकी इस कैटेगरी में कंसिडर किया जाता है। क्लियर है पॉइंट? क्योंकि बहुत सारे फैक्टर्स है जिसके अंदर आपको यहाँ पे देखना ज़रूरी है। सबसे पहला फैक्टर है वो है आपका जो Fees आप पे कर रहे हो एंड उसके बाद आपको जो Placements मिल रहा है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आपको देखना। उसके बाद आपका दो साल में आप एक ऐसी जगह पे पढ़ रहे हो, एक तो यार एक कॉलेज जो है वो मेघालय में है, ठीक है, and Meghalaya as a state बहुत बढ़िया है, ठीक है। आपको दो साल वहाँ पे बहुत एंजॉय करने का मौका मिलेगा एंड उसके साथ साथ भी आपकी पढ़ाई तो हो ही रही है बट आपको एक अच्छा पैकेज भी वहाँ पे मिलने वाला है। तो IIM Shillong के अंदर आपको पीजी प्रोग्राम ऑफर किया जाएगा जो टू इयर्स का होगा एंड ये एक रेसिडेंशियल प्रोग्राम है जो आपको वहीं कॉलेज के अंदर रह के आपका दो साल का एमबीए कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद हम बात करते हैं एडमिशन क्राइटेरिया। ये एडमिशन क्राइटेरिया के अंदर आपको IIM Shillong अलग से कॉल देगा और ये जो है इनका सिक्सटीन्थ ईयर है, अभी इस साल सेलिब्रेट कर रहे हैं। तो देखो यहाँ पे जो है आपको ओबीसी कैटेगरी देखने को नहीं मिलेगा एंड आपको ओबीसी एंड जनरल कैटेगरी को दोनों को एक ही साथ कवर किया जिसको उन्होंने ओटी कहते हैं, मतलब अदर्स में। उसके बाद ईडब्ल्यूएस आपके पास है, एस सी एस टी है एंड डिफरेंशियल सॉरी जो ये पी डब्ल्यू सेक्शन में आता है वो ये वाला पर्टिकुलर क्राइटेरिया यहाँ पे दिया है। तो जो बेयर मिनिमम कट ऑफ है तो आपको अगर वहाँ पे लेकर आना है तो वो है seventy five, seventy five and seventy five. Overall cut off आपको नहीं दिया है, आपको बेयर मिनिमम इतना कट ऑफ जो है आपको क्लियर करना है हर एक सेक्शन के अंदर। अगर आप ओबीसी से बिलोंग करते हो तब भी जो है आप यहाँ अदर कैटेगरी में आ जाओगे। क्लियर है point. And for S C S T is again sixty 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 and for S T it's fifty fifty and fifty percentile आपको बेयर मिनिमम वहाँ पे आना चाहिए।
उसके बाद अभी हम थोड़ा सा बात करते हैं डिटेल में अबाउट एडमिशन क्राइटेरिया। जो पहला था वो था फेज़ वन, जिसके अंदर आपको बेयर मिनिमम कट ऑफ उतना लेकर आना है। उसके बाद आपका स्टार्ट होता है वो है फेज़ टू। फेज़ टू के अंदर जो है आपका टेंथ, ट्वेल्थ एंड आपका जो ग्रेजुएशन वो सारी चीज़ें हैं, यहाँ पे स्कोर का बारे में आपके सामने दिया है। तो ग्रेजुएशन का यहाँ कोई वेटेज आपके सामने नहीं है, बट आपके टेंथ एंड ट्वेल्थ को यहाँ पे उन्होंने एक अलग अलग पर्टिकुलर फील्ड में जो है आपको यहाँ पे फोकस किया है। जैसे कि टेंथ क्लास के अंदर अगर आपका स्कोर जो है 95 से लेकर 100 के बीच में आपको 10 पॉइंट्स दिए जाएंगे। एंड अगर आप ट्वेल्थ के अंदर आप साइंस बैकग्राउंड से हो, कॉमर्स हो या आर्ट्स हो, तो उसके लिए जो है यहाँ पे अलग अलग स्कोर जो है इन्होंने यहाँ पे दिया है। क्लियर है पॉइंट। एंड अगर मैं बात करूँ वर्क एक्सपीरियंस वाइज, तो 14 स्कोर जो है वो रहेगा 24 से लेके 30 मंथ्स जिनका भी वर्क एक्सपीरियंस है, इसके बीच में अगर आपका वर्क एक्स है तो आपको 14 मार्क्स जो है वो यहाँ पे अलाउड किए जाएंगे। एंड उसके बाद जो है आपके जो एप्लीकेशन रेटिंग स्कोर होता है, जैसे कि आपका टेंथ ट्वेल्थ ग्रेजुएशन, उसके में कुछ उन्होंने फॉर्मूला दिया है, उसके अकॉर्डिंग वो फाइंड आउट करते हैं, आपका रहेगा टेन परसेंट वेटेज। एंड उसके बाद जो है जेंडर डाइवर्सिटी को टेन परसेंट दिया है, जैसे आप अगर फीमेल कैंडिडेट हो तो आपको वहाँ पे टेन परसेंट अलाउड किए जाएंगे। And personal interview forty percent and CAT का स्कोर फोर्टी परसेंट। तो इसका मतलब जो है आपके हाथ में अभी करंटली क्या है वो एटी परसेंट आपके हाथ में है। टेंथ का स्कोर तो आपके पास अभी नहीं चेंज होगा, ना ही ट्वेल्थ का स्कोर चेंज होगा, बट आपके हाथ में इतना है अगर आप इंटरव्यू में अच्छा परफॉर्म करोगे एंड आप कैट का स्कोर अगर अच्छे से लेकर आते हो तो इसे कन्वर्ट किया जाएगा फोर्टी परसेंट के अंदर, तो आपको जो है IIM Shillong कन्वर्ट भी हो जाएगा। क्लियर है पॉइंट? ये बात सबको समझ में आ रही है? तो ये हो गया अबाउट एडमिशन क्राइटेरिया। उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो अभी हम बात करने वाले हैं अबाउट बैच प्रोफाइल एंड वहाँ पे Placements आपको क्या मिल रहे हैं। पहली चीज़ तो जैसे मैंने पहले ही कहा, IIM Shillong को पहले हम as a new IIM consider करते थे। इसका एस्टेब्लिशमेंट ईयर था 2007। जो इसके आसपास 2007 से लेकर 2010 के बीच में जितने भी आई आई एम्स बने हैं उनको हमारे यहाँ पे कैटेगरी में एक नाम दिया है, वो है न्यू IIM। एक होता है ओल्ड IIM, उसके बाद होता है न्यू IIM एंड नेक्स्ट होता है वो है बी बी IIM। क्लियर है पॉइंट? तो न्यू IIM के अंदर IIM Shillong जो है वो सबसे मतलब टॉप पे था, बट अभी IIM Shillong को जो हमारा कैटेगराइजेशन है, जिसको मैं खुद मानता हूँ, वो है अभी धीरे धीरे ओल्ड IIM की कैटेगरी में आने वाला है। इसके पीछे रीज़न क्या है देखो, एक तो सबसे पहली चीज़ बैच प्रोफाइल के बारे में सबसे पहले स्टार्ट करते हैं। तो बैच प्रोफाइल के अंदर आपको यहाँ पे 283 स्टूडेंट्स आपको देखने को मिलेंगे, जिसके अंदर 80% मेल है एंड ऑलमोस्ट 20% जो है फीमेल है। ये था डेटा पिछले साल का। अब जो नया 2024 का जो वहाँ पे सेशन स्टार्ट हुआ है वहाँ पे ये स्ट्रेंथ जो है 383 पे पहुँचा है। तो मतलब आपको नंबर्स में ग्रोथ मिलेगा, यानी कि आपका 100 से क्या हो चुका है प्लस जो है सीट्स वहाँ बढ़ चुकी है। ये 283 सीट्स थे लास्ट ईयर, अभी है यहाँ पे 383 सीट्स। तो मतलब ये कह सकता हूँ कि अगले साल क्या सर सीट्स और चेंज होंगे। हम एक बेयर मिनिमम लेके चलते हैं कि सर हो सकता है कि सीट्स और इंक्रीज हो सकते हैं, तो हम एक मान लेंगे अगर सीट्स इंक्रीज होते हैं तो हम एक हम एक एक नंबर लेंगे वो है 450 का। क्लियर है? तो देखो 283 बच्चों को प्लेस करना एंड 383 बच्चों को प्लेस करना, इसमें डिफरेंस है क्योंकि 100 स्टूडेंट आपके पास यहाँ पे ऐड हो जा रहे हैं। तो थोड़ा सा यहाँ पे जो है चेंजेस आ सकते हैं, बट आपको कोई मतलब ऐसे ज़रूरत नहीं है, कोई ऐसे सोचना नहीं कि सर क्या इंटेक बहुत ज़्यादा है मैं ज्वाइन करूँ या ना करूँ, ऐसे कुछ नहीं है। यहाँ से आपको हंड्रेड परसेंट जो है वो प्लेसमेंट कन्फर्म आपको मिलने वाला है। क्लियर है पॉइंट? ठीक है। अब अब हम बात करते हैं अबाउट एजुकेशनल बैकग्राउंड उनका क्या है। ये सामने जो आपके डेटा है ये कम्प्लीटली इसके ऊपर डिपेंड है क्योंकि ये प्लेसमेंट रिपोर्ट के अंदर डेटा आता है। क्लियर है? तो 383 स्टूडेंट जो वहाँ पे आए हैं अभी इस साल में, उनका हमारे पास डेटा अवेलेबल नहीं है, बट हमारे पास जो डेटा अवेलेबल है वो है 283 स्टूडेंट के आसपास को लेकर। तो देखो यहाँ पे जो है 45% जो है आपको दिखेंगे वो इंजीनियरिंग बैकग्राउंड से। तो जो नॉन इंजीनियर है उनके लिए IIM Shillong जो है वेलकम करता है, क्योंकि 45% इंजीनियर है एंड ऑलमोस्ट 55 से लेके 50% आपको दिखेंगे यहाँ पे वो है नॉन इंजीनियर्स। तो ये एक बहुत अच्छा मतलब बहुत अच्छी चीज़ है, नॉन इंजीनियर्स के लिए ये कैंपस है एंड यहाँ पे नॉन इंजीनियर्स की एंट्री अच्छे खासे नंबर पे होती है, क्योंकि 45% अगर इंजीनियरिंग बैकग्राउंड से आते हैं तो इसका मतलब ये है कि आईटी एंड जो आपके रोल्स होने वाले हैं आईटी फील्ड के अंदर वो डेफिनेटली क्या होगा, वो कम हो जाएगा। क्योंकि अगर कोई कंपनी रिक्रूट करने को आता है तो वो पहले चीज़ क्या देखेगा कि वहाँ पे स्टूडेंट, अगर कोई आईटी कंपनी आनी चाहते है तो क्या देखेगा पहले कि भाई वहाँ पे हमको बेसिक नॉलेज होने वाले स्टूडेंट चाहिए, जैसे कि जिसका बैकग्राउंड ऑलरेडी आईटी बिलोंग करता है, आईटी से अगर वो बिलोंग करता है तो, तो वहाँ क्या है आपको दिखेगा कि यहाँ पे प्लेसमेंट भी जो है आईटी के अच्छे खासे हो रहे हैं। क्लियर है पॉइंट? तो बट यहाँ पे ऐसा नहीं है, 45% बैच जो है वो इंजीनियरिंग से है, बट एक अच्छी बात यह है प्योर साइंस बैकग्राउंड से 36 स्टूडेंट है, क्योंकि यहाँ पे उन्होंने इलेवेंथ सॉरी इन्होंने वहाँ पे एक चीज़ आपको मेंशन किया था at the time of admission process, वो है ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के अंदर उन्होंने अलग अलग स्ट्रीम्स दिया है, साइंस, कॉमर्स एंड जो है आर्ट्स। तो यहाँ पे साइंस बैकग्राउंड को उनका थोड़ा सा फोकस ज़्यादा है, तो यहाँ पे आपको देखने को मिल सकता है 36% जो स्टूडेंट है वो साइंस फील्ड से आते हैं, जैसे किसी ने बीएससी साइंस किया है या कोई मान लो बायोटेक से है, तो इन पर्टिकुलर फील्ड से जो यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे। ठीक है, तो इसकी वजह से क्या होता है कि कंपनीज़ जो है वो फार्मा कंपनीज़ आपको देखने को मिलेंगे, क्योंकि यहाँ साइंस बैकग्राउंड से स्टूडेंट जो है यहाँ पे कॉलेज के अंदर देखने को मिल सकते हैं। तो जिसका ग्रेजुएशन में मान लो कोई किसी ने बी फार्मा किया है, ठीक है, या किसी का जो है बीएससी साइंस हुआ है, इन जूलॉजी में हुआ है या कोई बॉटनी में हुआ है, तो उनके लिए जो है ये कॉलेज बहुत ज़्यादा अच्छा है। ठीक है, now will talk about the work experience. अगर मैं वर्क एक्सपीरियंस के बारे में बात करूँ कि कितना वर्क एक्सपीरियंस यहाँ पे था उन स्टूडेंट को, 37% स्टूडेंट जो है वो थे फ्रेशर, एंड ऑलमोस्ट अगर मैं एक मोटा मोटा बात करूँ तो 60% यहाँ पे है वर्क एक्सपीरियंस वाले। तो यहाँ जो वेटेज है वो ज़्यादा है फॉर वर्क एक्सपीरियंस, क्योंकि इन्होंने यहाँ पे क्लियरली ये चीज़ मेंशन किया है कि 37% बच्चे फ्रेशर्स थे जिनको कोई भी वहाँ पे नॉलेज नहीं था regarding their what, regarding their job. Clear है पॉइंट। उसके बाद एटीन, एटीन परसेंट है 12 मंथ्स का एक्सपीरियंस वाले, 24 मंथ्स में है 22% वाले, एंड 36 मंथ से ज़्यादा जो एक्सपीरियंस है वो है 12% एंड 36 मंथ तक जो है वो 12% है, एंड 36 मंथ के प्लस जो है आपको 11% स्टूडेंट देखने को मिलेंगे। अगर मैं डोमेन वाइज अगर मैं बात करूँ तो देखो educational background wise engineering background से कम स्टूडेंट है, बट डोमेन वाइज अगर इनके एक्सपीरियंस की बात करूँ तो 32% जो स्टूडेंट आपको दिखेंगे वो देखेंगे आई टी एनालिटिक्स से, आई टी एंड एनालिटिक्स से आपको देखने को मिलेगा। 14% स्टूडेंट सेल्स एंड मार्केटिंग से है, फाइनेंस से 13% वहाँ पे ऑलरेडी जिनको एक्सपीरियंस है किसी पर्टिकुलर डोमेन में तो वो आपको 13% देखने को मिलेंगे। 9% strategy and consulting and H R operation से 3% है। क्लियर है पॉइंट? ठीक है, ये हो गया बैच प्रोफाइल। तो यहाँ से हम क्या चीज़ें हमें याद रखने हैं वो ये है, अगर आप नॉन इंजीनियर हो, ठीक है, तो आप वेलकम किया जाएगा आपको IIM Shillong के अंदर, ठीक है। एंड आपका अगर फ्रेशर भी हो तब भी जो है ये डेटा आपके सामने है, 37 से लेके 40% हम मान लेते हैं, तो 40% जो स्टूडेंट है वहाँ पे फ्रेशर्स होने वाले हैं। क्लियर है पॉइंट? ये बात सबको समझ में आ रही है? ठीक है, ओके, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट अभी हम आगे बढ़ते हैं, वो है आपका Placements का हाईलाइट। Placements यहाँ पे IIM Shillong में आपको क्या मिल रहा है, देखो हाईएस्ट सिटी जो, जो ऑफर किया है वो है 71 लाख। जैसे मैंने कल के वीडियो में बताया था, आप एक बार जाके ज़रूर चेकआउट करना। जैसे ही आपका, जैसे एग्जांपल ले लेते हैं अपन 20, 30 एंड हम ले रहे हैं 40 लाख। मान लेते हैं कि ये ऐसे तीन स्टूडेंट हैं जिनको 20, 30, 40 लाख का पैकेज मिल रहा है, और एक और हम अलग से बच्चे ले रहे हैं जिनका पैकेज यहाँ पे 80 लाख का है। क्लियर है पॉइंट? तो मुझे एक बात बताओ, यहाँ एवरेज कितना जाएगा दोनों का, दोनों ग्रुप्स का अगर मैं बात करूँ तो ये 60, ये 50 और 90 हो जाएगा, तो ये डिवाइड बाय 3 करेंगे 30 इसका एवरेज हो गया। क्लियर है? अगर मैं बात कर रहा हूँ इस कॉलेज, कॉलेज ए है, ए कॉलेज का एवरेज पैकेज जा रहा है 30 लाख एंड ये जो है 130 डिवाइड बाय हम 3 करेंगे और ये जाएगा करीब करीब जो है आपका 43 लाख के आसपास। ये है एवरेज पैकेज। ये डिफरेंस क्या है समझो मेरी बात। अगर आपका हाईएस्ट Placements 80 लाख का है तो आपका एवरेज जो है वो बढ़ गया, एंड अगर आपका हाईएस्ट Placements थोड़ा सा कम है, हाईएस्ट सी टी सी की मैं बात कर रहा हूँ बेसिकली, तो एवरेज आपका कम हो जाएगा। तो हमेशा मैं एक चीज़ हर एक वीडियोज़ में आपको बता रहा हूँ कि आप कभी भी highest package on campus and average की आप बात मत करो। क्यों? क्योंकि एवरेज तो मैटर करता है, नो डाउट आपका वहाँ पे एवरेज पैकेज मैटर करने वाला है, बट अगर एवरेज पैकेज 40 से 80 चला गया, सॉरी, अगर आपका हाईएस्ट पैकेज 40 से 80 चला गया तो ये जो है आपका एवरेज पैकेज के अंदर बहुत ज़्यादा ग्रोथ मिलेगा, ग्रोथ दिखेगा आपको। देखो यहाँ पे 13 लाख का डिफरेंस आता है। तो इसीलिए आपको कोई भी कॉलेज अगर ज्वाइन करना चाहते हो, कौन सा कॉलेज अच्छा है, आपको कोई ड्रीम आपका बी स्कूल आपको अगर सिलेक्ट करना है तो ये फैक्टर्स आपको याद रखने हैं। कौन से?
हाईएस्ट सीटीसी कभी नहीं देखनी है एंड आपको एवरेज सीटीसी के ऊपर भी फोकस नहीं करना है। आपको फोकस करना है वो है उनका top 50% batch, top 20% batch and top 10% batch. Clear है पॉइंट? तो देखो अगर आप IIM Shillong में टॉप 50% बैच अगर देखोगे तो ये है 32 लाख का, मतलब जो यहाँ पे इंटेक था कितने का, 283 स्टूडेंट का ये जो इंटेक है, ठीक है, तो यहाँ पे ऑलमोस्ट 140 स्टूडेंट को, 140 स्टूडेंट को IIM Shillong के अंदर 32 लाख का पैकेज मिला है। एक बहुत अच्छी चीज़ है ये। क्लियर है पॉइंट? तो ये जो बेसिकली आपको देखने को नहीं मिलता है, 32 लाख जो है ये मेन IIM के एवरेज पैकेज के बराबर है। क्लियर है पॉइंट? ये बात सबको समझ में आ रही है? तो आपको देखना है टॉप 50% बैच। देखो गाइस, एक इंपॉर्टेंट आपको मैं फैक्ट बताता हूँ। आप आपके लाइफ के अभी सबसे आखिरी पड़ाव में हो, मतलब मैं कहना ये चाहता हूँ कि इसके बाद तो आप पढ़ाई नहीं करोगे ना। ऐसे थोड़ी कि अभी आपने पढ़ाई और करना है आपको। हाँ, एक्सेप्शनल होता है कि आप पीएचडी वगैरह अप्लाई करोगे, बट आप दोबारा एमबीए तो नहीं करोगे ना। तो जब आप एमबीए कर ही रहे हो तो आप एक तो कैट में मेहनत कर रहे हो, एंड कैट के बाद आप कोशिश ये करो कि कॉलेज के अंदर आप टॉप 50% के अंदर रहने की कोशिश करो। टॉप 50% बैच को यहाँ पे मिल रहा है 32 लाख का पैकेज। एंड अगर आप टॉप 20% के अंदर हो, यानी कि अगर आपका इंटेक 283 का है एंड आप अगर वहाँ पे मोटा मोटा जो है आप 50 स्टूडेंट के अगर आसपास अगर आपका है, टॉप 50 में अगर आप आते हो तो आपका एवरेज पैकेज 38 लाख आएगा, जो कि एवरेज से ऑलमोस्ट 12 लाख प्लस है। क्लियर है पॉइंट? तो ये चीज़ आपको हमेशा याद रखना है। क्लियर है पॉइंट? तो top 20%, top 10% and top 50%, इसमें आपको फोकस करना है कि यहाँ पे जो है आपका पैकेज कैसे होने वाला है। उसके बाद टॉप 10% जो बैच है यहाँ पे उनको दिख रहा है 43.15 लाख का जो है वहाँ पे पैकेज मिला है फॉर टॉप 10% बैच, मतलब 28 से लेके 30 स्टूडेंट को जो है वो कम से कम 40 लाख के प्लस जो है यहाँ पे पैकेज ऑफर किया गया है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है अबाउट IIM Shillong. अगर आप किसी और कॉलेज का डेटा देखोगे तो वहाँ पे ना top 20%, top 50% and average package, इनके बीच में ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता है। ये डिफरेंस अगर आप चेकआउट करोगे तो एवरेज सीटीसी जो IIM Shillong की है वो है 26 लाख एंड टॉप 50% जो बैच का यहाँ पे आपको सीटीसी दिख रहा है वो कितना जा रहा है, वो जा रहा है ऑलमोस्ट, मैं ये कहना चाहूँगा कि 5 टू 6 लाख का आपको डिफरेंस दिख रहा है। क्लियर है पॉइंट? तो इसका मतलब ये है कि अगर आप टॉप 50% के आसपास रहोगे तो वो क्या है आपके लिए एक अच्छी बात है। तो अब ऐसा नहीं होना चाहिए, अगर एवरेज पैकेज आपका यहाँ 26 लाख का है एंड टॉप 50% बैच को जो है वहाँ पे 28 लाख का पैकेज मिल रहा है, तो वो कोई मतलब, मतलब बड़ी बात नहीं हो गई। बट यहाँ पे जो है आपको एवरेज के अंदर बहुत बड़ा डिफरेंस दिख रहा है। एंड अगर मैं इसको कंपेयर करता हूँ 20% बैच के साथ तो ये नंबर जो है वो ऑलमोस्ट हिट हो रहा है 12 लाख के आसपास। एंड 12 लाख जो है हमारे महाराष्ट्र सीईटी के थ्रू हम ये कह सकते हैं कि एक टीयर ना टीयर थ्री भी नहीं, टॉप फाइव के अंदर अगर मैं जे बी एंड सिडनम छोड़ दूँ तो जो रिमेनिंग कॉलेजेस आते हैं टॉप फाइव के अंदर, उसके कॉलेज का एवरेज पैकेज है बारह लाख। ये डिफरेंस आपको देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। क्लियर है पॉइंट? एंड ये ट्वेल्व लाख का जो पैकेज है, ये जो है एक एवरेज पैकेज ये जाएगा ऑलमोस्ट जो सबसे नीचे लेवल वाले बी बी आई एम से, ठीक है। तो चलो B B I M forty lakh, fourteen lakh तो मिनिमम पैकेज है ही, बट ट्वेल्व फोर्टीन तो ऑलमोस्ट सेम है ना गाइस। तो ये डिफरेंस देखना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। जो पी पी ओ यहाँ पे ऑफर हुआ है तो टोटल एटी सेवन पी पी ओज यहाँ पे ऑफर हुए हैं, जो प्री Placements ऑफर बोलते हैं इसको। उसके लिए आपको क्या इंपॉर्टेंट है, उसके लिए आपको फोकस करना पड़ेगा वह है समर इंटर्नशिप पे, एंड आपको बहुत सारे वहाँ पे क्विज़ कंपटीशन के अंदर आपको वहाँ पे हिस्सा लेना पड़ेगा, क्योंकि क्योंकि क्विज़ कंपटीशन में होता यह है कि देखो भाई, क्विज़ हो गया या केस कंपटीशन हो गया, इसमें क्या प्रॉब्लम, इसमें सबसे एक अच्छी बात क्या होता है ना, आप डायरेक्टली वहाँ पे कंपनीज़ के साथ अटैचमेंट हो जाएगा summer internship and quiz and case competition के अंदर। अगर आप कोई केस कंपटीशन जीत जाते हो तो वहीं पे जो है आपका पीपीओ कन्वर्ट होने का चांस होता है। तो इसीलिए ये फोकस करना है कि आप केस कंपटीशन हो गया, समर इंटर्नशिप आप अच्छे से करोगे after your first year of MBA. Clear है। उसके बाद टोटल 87 रिक्रूटर्स थे, जो 87 रिक्रूटर ने जो है यहाँ पे 290 के आसपास इन्होंने ऑफर किया है सब बच्चों को। क्लियर है। नेक्स्ट, अभी हम बात करते हैं domain wise offers. Domain wise offer क्या है, देखो अगर मैं मेन IIM की अगर मैं बात करूँ तो ऑलमोस्ट जो है 45% जो स्टूडेंट है वो, वो प्लेस होता है कंसल्टिंग के अंदर, और ये जो नंबर है इनके आसपास है। 32% of the batch is going to place in placed in consulting and strategy. Consulting के अंदर 32% बैच का Placements हुआ है, which is really a good number. Clear है पॉइंट, ये बात सबको समझ में आ रहा है। एंड सेकंड एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि IIM Shillong जो है वो एचआर के लिए मतलब सही ऑप्शन नहीं रहेगा, क्योंकि एचआर के अंदर सिर्फ 8% बच्चे प्लेस हुए। आईटी के अंदर भी मैंने सेम कहा था, आईटी के अंदर भी Placements नहीं हुआ है, 5% बच्चे ही आईटी एनालिटिक्स में चले गए। देखो जिनका फोकस है कोर कंसल्टिंग के ऊपर, ठीक है, और जिनका फोकस है फाइनेंस के ऊपर, एंड जिनका फोकस है सेल्स एंड मार्केटिंग के ऊपर, तो आपके लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन है IIM Shillong. क्लियर है पॉइंट? क्योंकि IIM Shillong के अंदर यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि जो जिनको बैकग्राउंड, ग्रेजुएशन बैकग्राउंड के अंदर सिर्फ आपको देखने को मिलेगा 45% इंजीनियर्स उन्होंने वहाँ पे लिए हैं। क्लियर है पॉइंट? अगर ये नंबर टच होता है 80% के आसपास, तो ये यहाँ जो आईटी एनालिटिक्स है ना, ये इनके ग्रुप में आ जाता। मतलब यहाँ जो है एटलीस्ट 20-30% जो है वो जॉब ऑफर किए जाते हैं फॉर आईटी स्टूडेंट के लिए। क्लियर है पॉइंट? ये बात सबको समझ में आ रहा है? तो नंबर जो है ये 45% के आसपास है, तो इसीलिए जो है यहाँ पे ऑफर्स भी जो आपको दिखेंगे वो क्या है, वो कम दिखेंगे in compare to to compare to other other domain. Clear है पॉइंट? तो ये जो वर्क एक्सपीरियंस जो था स्टूडेंट को कॉलेज में एंटर करने से पहले, वो 32% वर्क एक्सपीरियंस था, उन 32% ऑफ स्टूडेंट उनको वर्क एक्सपीरियंस था आईटी के अंदर। बट जब Placements हुआ फाइनल, वहाँ पे आपको आईटी के सिर्फ 5% जॉब देखने को मिले हैं।
इसका मतलब हार्डली जो है 10 से 15 बच्चे जो है वो वहाँ पे प्लेस हुए आईटी के अंदर। तो ये मेरा सबको रिक्वेस्ट रहेगा कि आईटी फील्ड में अगर आपको कहीं जाना है तो आईटी फील्ड के अंदर आपको यहाँ पे अच्छे काम, अच्छा कॉलेज, सॉरी, अच्छा जो है आपको प्लेसमेंट नहीं मिलेगा। क्लियर है? तो ये फोकस करेगा, ये मोर ऑन कंसल्टिंग जो मेन मैनेजमेंट के मेन रोल है, finance and sales and marketing. तो ये जो है मोटा मोटा आप कहना ये चाहूँगा कि 50% रोल्स ऑफर किए गए फाइनेंस एंड मार्केटिंग से, क्लियर है, एंड 32% ऑफर किए हैं कंसल्टिंग से। तो ये जो है 82% डेटा बनता है completely consulting, finance and sales and marketing को ऐड करके। क्लियर हो गया पॉइंट? तो ये IIM Shillong जो है वो आपको अच्छा ऑफर कर, आपको एक अच्छा चांस है अगर आप चाहते हो कि consulting, finance and sales and marketing के अंदर अगर आपको रोल चाहिए तो। क्लियर है पॉइंट? उसके बाद अगर मैं बात करना चाहूँ सेक्टर वाइज जो ऑफर किए, जैसे कि बैंकिंग एंड फाइनेंस में 28% है, मैन्युफैक्चरिंग रिटेल में 20% है एंड कंसल्टिंग के अंदर 28% है। तो अगेन ये जो डेटा है ये मोटा मोटा जो है ऑलमोस्ट मैं कहना ये चाहूँगा कि 75% जो स्टूडेंट है वो कंसल्टिंग, मैन्युफैक्चरिंग एंड रिटेल मतलब अगेन सेल्स एंड मार्केटिंग आएगा एंड बी एफ एस आर के अंदर प्लेस हुए हैं। क्लियर है पॉइंट? एंड उसके बाद यहाँ पे आईटी के अंदर 12% जॉब्स है, 4% आपको देखने को मिलेगा technology and media and 8% जो अदर जॉब्स है। तो सेक्टर वाइज जो था ये इनका इन्फॉर्मेशन था। तो हम अगर एक ओवरव्यू लेना चाहें कि सर IIM Shillong क्या हमारे लिए बेस्ट ऑप्शन है क्या? गाइज अगर आपको अहमदाबाद, बेंगलोर, कलकत्ता, कोझिकोड, इंदौर यहाँ से कॉल नहीं आता है तो मैं हमेशा आपको रिक्वेस्ट करूँगा कि आप फोकस करो IIM Shillong के ऊपर। क्यों? क्योंकि अभी भी इसका स्ट्रेंथ जो है वो 400 के प्लस नहीं पहुंचा है। क्लियर है पॉइंट? अभी भी इसका स्ट्रेंथ जो है 400 के नीचे ही है। तो मैं आपको रिक्वेस्ट ये करता हूँ कि आप फोकस करिए IIM Shillong के ऊपर। अगर आपको एंजॉय करना है वहाँ का वेदर, अगर आपको एंजॉय करना है वहाँ पे 2 साल, तो आपको IIM Shillong best option है। ज़्यादा क्राउडेड नहीं है मेघालय, वहाँ पे आपको आपके 2 साल बहुत अच्छे से चले जाएंगे एंड साथ में जो है आपके पढ़ाई के साथ एंड एक अच्छे जॉब के साथ आपके लाइफ में कुछ मेमोरीज जो है वो बनेंगे। क्लियर है पॉइंट? तो उसके लिए आपको यहाँ पे IIM Shillong चूज़ करना चाहिए। एंड अगर आप नॉन इंजीनियर हैं, क्लियर है पॉइंट, अगर आप नॉन इंजीनियर हैं एंड आपका अगर साइंस बैकग्राउंड है तब तो जो है आपको फोकस करना चाहिए IIM Shillong के ऊपर। जो एक सेफ कट ऑफ मैं कहना चाहूँगा जिसके ऊपर आपका क्लियर हो जाएगा कि जो ओटी अदर कैटेगरीज जो इन्होंने मेंशन किया O B C and S, O B C and general category है, तो मैं कहना चाहूँगा कि 90 परसेंटाइल के प्लस आप लेकर आओ, आपको डेफिनेटली जो है वो कॉल आएगा भी एंड आपसे जो है वो कन्वर्ट भी हो जाएगा IIM Shillong। तो फोकस करना है आपको 95 परसेंटाइल के प्लस, 90 परसेंटाइल प्लस मतलब कितने नंबर होने चाहिए बताओ मुझे कमेंट में, कितने नंबर आपको होने चाहिए मिनिमम। आप फोकस करिए कि आपका जो है एटलीस्ट एवरी सेक्शन आप 10, 8 एंड 10 क्वेश्चंस करके आओगे आप मिनिमम।
30, 30 and 24, percentile 90 के प्लस डेफिनेटली जाएगा। क्लियर है पॉइंट? तो IIM Shillong एक बेस्ट ऑप्शन है आपके लिए, आप इसको चूज़ कर सकते हो। क्लियर है पॉइंट? ये मैंने सारी चीज़ें बता दी है। अगर आपको कंसल्टिंग में जाना है, सेल्स में जाना है एंड फाइनेंस में जाना है तो ये आपके लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन है। एचआर के लिए जो है यहाँ पे उतने सारे उतने अच्छे पैकेजेस नहीं हुए हैं एंड उसके साथ साथ आपको यहाँ पे जो है एचआर के अंदर रोल्स भी उतने ऑफर नहीं किए जाएंगे, बट ये फोकस रहेगा कंसल्टिंग, सेल्स एंड फाइनेंस के ऊपर। क्लियर है पॉइंट? सो आपको मैं एक रिक्वेस्ट करूँगा कि आप सबको जो है हमारा व्हाट्सअप चैनल ज्वाइन करना है, जहाँ पे आपको डायरेक्ट मैसेज आएंगे गुरप्रीत सर से, और आपको मैसेज क्या होंगे, क्विज़ होगा यहाँ पे, हमारे सारे वीडियोस का आपको नोटिफिकेशन प्लस लिंक आएगा। एंड उसके बाद अगर कोई भी ऐसा फॉर्म आता है रिगार्डिंग कैट एग्जाम हो गया, रिगार्डिंग कोई भी कॉलेज का फॉर्म अगर आता है, तो वो सारे जो है वो आपको वन स्टॉप सोल्यूशन है हमारा व्हाट्सएप चैनल। लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप यहाँ तो इसको स्कैन करके भी ज्वाइन कर सकते हैं। क्लियर है पॉइंट? अगर आपका प्रिपरेशन है for NMAT and SNAP and अगर आप कैट के लिए पढ़ रहे हो एंड आपको सर एक ऐसा, मुझे आपका कहना अगर ये है कि सर मुझे ऐसा एक प्रॉपर लेवल वाला ये मॉक चाहिए, मतलब ना एग्ज़ाम के एक ऊपर ना एग्ज़ाम के नीचे, तो आप उसके लिए जो है हमारा टेस्ट सीरीज़ को ज़रूर चूज़ कर सकते हो। क्लियर है पॉइंट? राइट। एंड आपको कैट के बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए, जैसे कि प्रीवियस ईयर पेपर, कैट का सिलेबस, कैट का ब्लूप्रिंट एंड कैट का स्टडी प्लान, अगर आप पढ़ रहे हो कैट 2025 के लिए तो ये सबसे राइट टाइम है पढ़ने को। क्लियर है पॉइंट? तो मैं आपको रिक्वेस्ट ये करूँगा कि कैट के कोई भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स अगर आपको चाहिए तो आप इस नंबर पे जो है व्हाट्सअप कर सकते हैं, हमारी टीम जो है आपको हेल्प करेगी। क्लियर है point? Thank you so much for joining the session and आप हमारे साथ जुड़े रहिए।